मद्य परदेश के सरदारपूर के दसाई में 31 गंतंतर दीवस हर्शो लास के साथ मनाया गया इस मोके पर तिरंगा जंडा फेहराया गया और कई स्कूलों की तरफ से रैलिया निकाली गई जिसमें कड़कडाती ठंड के बावजूद बच्चों में जबरदस्त उत्सहा दिख उन्होंने कारेक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि आज रास्ट्र बदलाव के मार्क पर हैं युवाओ का उत्सहा देश का हित में हैं युवाओ को संदेश देते हुए उन्होंने कहा कि हमें शहीदों के दिखाए हुए मार्क पर चलना चाहिए इस मोके पर स्कूली बच् देखे सर्दार पूर्स सवदाता दश्रत पार्टीदार की रिपोर्ट देखे साखाओं को जहिन किया था 14 साल की उमर में देख को आजाद कराने की इसी तरह से आज देख में अमुल भूत परिवर्टन आ रहा है एक इस वक्त मुझे रिशा लग रहा है कि देख के अंदर आजादने के टाइम की परिसितियां बन रही है कुछ पहले उस समय गोरे लोग थे इस समय अभी हमारे देश के अंदर ही कुछ एसे लोग आ गया है जो देश के अंदर अस्थजता पेदा करने की कोशिश कर रहे हैं एसे तत्वों से जागरुकर रहने के लिए जिस तरद भगत सिंग आजात कांती सेना का गठन किया गया है सारे सेनिकों को मेरी यह है वह इच्छा है कि सेनिक को की सेनिक की तरद चतूर निगाओं के देश को देखना है ताकि कुछ भारिक के तत्व आ करके देश को इस्थित्ता पेदा ना करें आप आर्मी में 1986 में गया था जो सेंटर हमारा क्रेंग सेंटर था यह हमसे सेंटर एन स्कूल लखनो उसके बाद में मैंने काफी सेवाएं कांगो जाने के लिए जो साउथ अफरिका में तो वहाँ पर भी मैं एक साल के करीब सेवा दी अपका नाम में केप्टन शिवनारेंड पाटिधार आखरी रेटायर्मेंड मेरा दिली आरेंड और हॉस्पिटल रिफरेंड रिशर्च जिसको बोलते हैं वहाँ से मेरा रिटायर्मेंट हुआ है सन निसो दे दोहजार सोलाग जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिच पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट्स जोती गार्डन वोल्ड क्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंडिशन, लुष ग्रीन लॉंस, प्रफेक्ट वेन्यु फो बेडिग, लाँचिंग, पार्टी राजगराना और जोती गार्डन, जे बीडी बैंक्वेट्स एंटरवाइब